हे गाइस, आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बट उससे पहले मैं आप लोग को अपना सेकंड वाला फिश रूम थोड़ा दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं एंट्रेंस पे लेफ़्ट साइड में एक रैक है, उसमें बहुत सारा टैंक्स है। फिर बहुत सारा सीमेंट टैंक्स भी है, आप लोगों ने देखा होगा 14 टैंक्स है और एक एडिशनल ऐड हुआ है, वो कौन सा टैंक है वो मैं आप लोग को बाद में बताऊँगा। एंड जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अंदर कुछ सिक्स फीट का टैंक है, थ्री फीट का टैंक है, फाइव फीट का टैंक है, फोर फीट का भी टैंक है इसमें। फिर नीचे एक गप्पी का भी टैंक है बहुत बड़ा। तो आप देख सकते हैं एक और जाइंट गुरामी है मेरा पास, ये रिसेंटली आया है मेरा पास एंड ये मेरे भागना का है। ओके, तो और और भी देख सकते हैं मेरा कुछ पुराने फिशेस है, जैसे लंग फिश, वैम्पायर भी अभी मस्त है, काफ़ी बड़ा हो गया है, रिप्स भी बहुत बड़ा हो गया है। एंड ये सब टैंक्स सब फुल हो जाता है गाइस जब भी हम लोग के पास फ़िश का स्टॉक आता है। एंड फ़िश का वैरायटी, साइजेस अप डाउन होते रहता है, कब क्या आता है मुझे भी नहीं पता, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, आज मैं आप लोग को कुछ स्मॉल वैरायटी का फिशेस के बारे में बताऊंगा जो कि आपको इजीली हर जगह मिल जाना चाहिए। एंड दस से पंद्रह रुपीज़ से स्टार्ट होता है price, ends up to hundred rupees. So basically मुझे बहुत जन पूछता है भाई मेरा पास एक बाउल है, एक एक फीट का टैंक है या एक डेढ़ फीट का टैंक है, उसमें मैं छोटा फिशेस कितने सारे रख सकता हूँ, क्या क्या फिशेस रख सकता हूँ। तो ऐसा नहीं कि मैं मॉन्स्टर फिश रखता हूँ तो मैं फिश मॉन्स्टर ही है मेरे पास। मेरे घर में भी बहुत सारे छोटा मोटा टैंक्स है, उसमें मैं टेट्रा वैरायटी, वीडो वगैरह बहुत सारे रखा हूँ। सो एनीवेज, अब मैं आप लोग को वन बाय वन फिशेस का नाम और वीडियो दिखाऊंगा, आप लोग को आइडिया आ जाएगा। ऑलराइट, तो first we have colour widow fish या कलर ग्लो फिश भी बोलते हैं इसको। बहुत लोगों का कन्फ्यूज़न है क्या इसमें इंजेक्शन मार के कलर किया जाता है, तो नहीं भाई, अभी ये इजीली ब्रीड होता है एंड काफ़ी पॉपुलर फिशेस है, आपको एवरी शॉप में मतलब मिलेगा ही मिलेगा। एंड इसका प्राइस भी मतलब गजब फ्लैक्चुएट करता है, कभी-कभी एकदम कम हो जाता है, कभी-कभी इतना हाई हो जाता है शॉप ले नहीं पाता। तो इसका बहुत सारा वैरायटीज़ है। सबसे पहले ऑर्डिनरी में जो पहले था आ, सिल्वर ग्रे टाइप का, फिर रेड कलर है, पर्पल है, yellow, green, blue, white, dark green. फिर लाइनर में भी बहुत सारा आता है, लाइनर भी वही सेम पीस है, उसमें बीच में दाग रहता है, येलो लाइनर।
Green liner, red liner, purple liner, blue का भी होता है शायद, ऑरेंज लाइनर, और भी दो तीन वैरायटीज़ है, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है। बट हर टाइम हर वैरायटीज़ अवेलेबल नहीं होता है। एंड फूड गाइस मैं बता देता हूँ, मैं जितना भी अभी नाम्स बताने वाला हूँ सब मैक्सिमम आपका ऑप्टिमम खाना खाता है एंड कुछ डस्ट खाना या वॉर्म्स वगैरह खाता है, ठीक है। एंड विडो फिश काफ़ी बड़े होते हैं, लाइक दो ढाई इंच तक चल जाता है। कुछ कुछ का तो बहुत ही वेल टेल निकल के आता है, आप देख सकते हैं वीडियो में। And life span guys depend करता है, किसी किसी का दो साल तक रहता है, किसी किसी का एक साल में भी मर जाता है, तो डिपेंड करता है फिशेस टू फिशेस। नेक्स्ट है कलर्ड जेबरा। इसका भी लाइक तीन चार कलर है जहाँ तक मुझे पता है। एक पिंक, एक ग्रीन, येलो एंड ब्लू आता है एक। ब्लू का मुझे उतना खास नहीं लगता है, तो ये भी ग्रुप में बहुत अच्छा लगता है। एक दो अगर आप रखोगे तो आपको मज़ा नहीं आएगा, बहुत सारा रखना होगा दर्जन में, तब अच्छा लगता है। एंड काफ़ी बड़े होते हैं ये भी, मतलब टाइम लगता है, डेढ़ डेढ़ इंच या दो इंच तक चल जाता है ये भी। नेक्स्ट है रोज़ी बार्ब। ये भी आ, मतलब बहुत पुराना aquarium हॉबी में है, बहुत दिन से है, आपको इजीली मिल जाना चाहिए। काफ़ी ब्राइट कलर रहता है इसका। एंड नेक्स्ट उसके बाद है टाइगर बार्ब। इसका भी अभी बहुत सारा वैरायटीज़ हो गया है। एक ऑर्डिनरी वाला रहता है येलो एंड ब्लैक में, एक और है ग्रीन, नॉर्मल ग्रीन एक आता है, डार्क ग्रीन टाइप का रहता है, बॉडी में पैचेस। फिर एक एल्बाइनो रहता है, येलो एंड वाइट में पैटर्न रहता है। और एक अभी रिसेंटली लिखना है आपका फ्लोरोसेंट ग्रीन, ठीक है, वो थोड़ा वीडियो का टाइप का रहता है, बीच में ब्लैक लाइन रहता है। तो तीन चार वैरायटी इसका भी है। नेक्स्ट है रेड आई टेट्रा। ये भी बहुत ही मतलब अजीब लगता है थोड़ा देखने में, बोलेगा खाने का मछली जैसा है, बट ऐसा नहीं, उसका आँख का सर्कल में रेड लाइन रहता है, वो ग्लो करता है, बहुत अच्छा लगता है देखने में। फिर आपका आ गया सर्फे टेट्रा। ये भी बहुत पुराना फिशेस है, छोटा में उतना कलर ख़ास नहीं लगता है, जब धीरे धीरे बड़ा होगा उसका कलर बहुत ही अच्छा पिंक टाइप का थोड़ा। नेक्स्ट है आपका वेनस टेट्रा। वेनस का दो वैरायटी आता है, एक सिल्वर कलर का आई थिंक और एक एल्बाइनो। काफ़ी बड़े होते हैं ये फिश, दो तीन इंच तक चल जाता है एंड बहुत ही ब्राइट कलर रहता है।
फिर आता है मेलन बार्ब, ये भी थोड़ा रेयर है, मतलब आता नहीं है, बट प्राइस इसका कम रहता है उनका। आई थिंक मेरा घर में है अभी भी दो पीस, आप देख सकते हो वीडियो में, काफ़ी बड़ा है, मतलब बहुत छोटा लाया था मैं उसको। नेक्स्ट है कॉरिडोरस, नॉर्मल दो कलर का आता है सस्ता वाला, एक ब्रोंज कॉरी और एक एल्बिनो कॉरी आता है। बहुत ही अच्छा फिश है, एलिगेटर भी है एंड डेढ़ दो इंच तक ये भी चल जाता है गाइस एक टाइम के बाद। ड्वार्फ कोरा में भी आप रख सकते हो, इसका भी दो तीन वैरायटीज़ है, ब्लू है, रेड लिली है, ड्वार्फ है, कुछ कुछ अभी इधर ही ब्रीड हो रहा है, थोड़ा प्राइस कम रहता है उसका, तो आप अगर आपको मिलता है चीप में आप ले सकते हो, बट कहीं कहीं ये 200-300 में भी पर पीस में मिलता है, तो पता नहीं वो बाहर से आता है कि लोकल रहता है। तो ये भी अच्छा फ़िश है, ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, छोटा फ़िश इसके साथ आराम से ले लेगा। फिर आता है पोलर पैरट, ये भी बहुत पॉपुलर है, वाइट कलर का आता है, एक ब्लैक कलर का आता है, मतलब ब्लैक और ग्रेइश टाइप का। तो ये गैस एक टाइम तक रह लेगा, बट जब ब्रीडिंग का सीज़न आता है इसका, जब ब्रीड करने लगता है थोड़ा एग्रेसिव हो जाता है, उस टाइम आपको सेपरेट कर देना होगा, या आप उनको थोड़ा हाइडिंग प्लेस वगैरह दे दीजिएगा, तो बाकी फ़िश को डिस्टर्ब नहीं करेगा, ऐसे सबके साथ रह लेता है ये। नेक्स्ट है गप्पी, आपको इजीली मिल जाएगा हर जगह। इसका फीमेल वाला थोड़ा चीप रहता है प्राइस, एंड मेल का भी वैरायटीज़ के ऊपर प्राइस रहता है। एक ऑर्डिनरी आता है वो थोड़ा चीप रहता है, बटरफ्लाई, कोबरा और भी है, डम्बो ईयर वगैरह, वो थोड़ा हाई प्राइस है। एंड ये ब्रीड भी करता है टैंक में, तो अगर किसी को ब्रीड करना है मेल फीमेल आप बाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका नियॉन टेट्रा, ये भी काफ़ी फेमस पीस है, अभी रेट थोड़ा हाई है एंड इजीली अभी मिल नहीं रहा है। एंड इसका एक और वैरायटी आता है शायद ब्लैक नियॉन, वो भी बहुत अच्छा लगता है देखने में, बट नियॉन टेट्रा ही ज़्यादा चलता है मार्केट में। बट मैं सजेस्ट करूँगा अगर आप नियॉन टेट्रा लेते हैं तो थोड़ा प्लांटेड सेटअप कीजिए, देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। नेक्स्ट ये फ़िश तो नहीं है, स्नेल्स है। एक्चुअली स्नेल्स आप रख सकते हो टैंक में, एलिगेटर जैसा काम करता है। स्नेल का भी एक नॉर्मल हमारा लोकल वाला आता है, प्राइस कम रहता है उसका। एंड इम्पोर्टेड स्नेल में भी बहुत सारा है, वाइट पिजट है, नाराइट स्नेल है, ठीक है, हॉर्न स्नेल है, बहुत सारा है। आप मतलब उतना वैरायटीज हर कोई रखता नहीं है। फिर आपका नेक्स्ट एलिगेटर में आता है चाइनीज़ एलिगेटर, वो भी काफ़ी अच्छा काम करता है। अगर आपको मिलता है तो आप एक पीस एटलीस्ट रख लीजिएगा टैंक में। नेक्स्ट आता है मॉली और प्लेटी, मतलब बहुत लोगों का कन्फ्यूज़न रहता है, मैं आप लोग को बता देता हूँ। देखिए मॉली में ज़्यादा वैरायटीज़ आपको मिलेगा, जैसे कि ब्लैक मॉली हो गया, वाइट मॉली, ब्लैक का भी एक लैकटेल आता है, मून टेल बोलता है, फिर स्पॉटेड मॉली आता है, बॉब मॉली आता है, फिर आपका बलून मॉली भी आता है। फिर एक बड़े साइज़ के मॉली आता है, उसको लार्ज मॉली या जाइंट मॉली बोलता है। फिर प्लेटी में अगर बोले तो मिक्की माउस प्लेटी अभी आ रहा है। फिर आपका ऑर्डिनरी प्लेटी है जो पीछे का पूंछ रेड ब्लैक रहता है, बॉडी रेड रहता है। फिर आपका शॉर्ट टेल भी है, शॉर्ट टेल में भी एक नॉर्मल शॉर्ट टेल रहता है, एक पाइनएप्पल शॉर्ट टेल रहता है, फिर आपका एक मिक्की माउस शॉर्ट टेल रहता है, एक आपका रेड शॉर्ट टेल रहता है नॉर्मल, एक डबल टेल टैंगरिन रहता है, वो थोड़ा महंगा रहता है, मेरे पास बहुत बार आया है। फिर आपका सबसे कम मिलता है जो सेंटा क्लॉज शॉर्ट टेल या सेंटा क्लॉज प्लेटी भी बोलता है उसको, वो भी बहुत सुंदर लगता है देखने में, रेड एंड वाइट में। मेरे पास है अभी शायद कुछ। सो ये था मॉली, प्लेटी, शॉर्ट टेल, जो भी आप बोलो। और भी कुछ अगर आप लोगों को पता है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। नेक्स्ट फिश है हॉकी स्टिक। ये भी नियॉन टेट्रा जैसा प्राइस रहता है, थोड़ा अप डाउन करता रहता है, काफ़ी यूनिक फिश है। फिर आता है आपका लाइनर, ब्लैक लाइनर बोलते हैं उसको, थोड़ा हॉकी स्टिक जैसा ही है बट उसका लाइन थोड़ा उल्टा रहता है। आ, दोनों ही ग्रुप में रहने में अच्छा लगता है फिशेस। एंड और भी देखिए छोटा वैरायटी फिशेस में बहुत सारा है, हार्ली क्विन रसबोरा है, फिर आपका मतलब रमी रोज़ है, बहुत कुछ है। तो उनका प्राइस मतलब काफ़ी हाई रहता है। जैसे कि आपका बलून रेमी हो गया, रामा रेजी, ब्लू रामा, ये सब काफ़ी हाई प्राइस रहता है। एंड कार्डिनल टेट्रा वगैरह, माउंटेन मिनियोज आ गया, फिर काफ़ी सारा आपको साइड में नाम दिख जाएगा। ये सब मतलब हर एक फिशेस कोई नहीं रखता है शॉप में, प्री ऑर्डर देने से अरेंज कर देता है, थोड़ा प्राइस हाई रहता है इसका। सो गाइस दैट्स इट, ये था कुछ छोटा वैरायटी का फिशेस जो आपको इजीली कोई भी aquarium SHOP में मिल जाएगा। एंड कुछ नाम अगर मैं भूल गया हूँ तो आप लोग कमेंट में ऐड कर सकते हैं। एंड एक और चीज़ गाइस, कुछ मीडियम साइज़ के फिशेस के साथ भी आप इनको रख सकते हो। मैं आपको कुछ नाम बता देता हूँ, लाइक शार्क हो गया, रेनबो शार्क, गुरामी हो गया, कार्प वगैरह, सुबांकिन, silver shark, pleco, tinfoil, angel fish, फिर गोल्ड के साथ भी कुछ कुछ फिशेस रह लेता है, बट चिकलेट के साथ नहीं रहेगा, ऑस्कर के साथ नहीं रहेगा, पैरट के साथ नहीं रहेगा, एरोवाना, कोई भी मॉन्स्टर फिश के साथ ये छोटा फिशेस कभी भी नहीं रहेगा। So that's it, I hope आप लोग का अब डाउट क्लियर हो गया होगा। एंड गाइस मैं एक, एक और फिश को तो भूल ही गया, मतलब लेजेंडरी हम लोग का fighter fish, betta fish, yes ये भी आपको इजीली मिल जाएगा, चीप प्राइस रहता है, हाई प्राइस भी रहता है, बट प्रॉब्लम है ये अकेले ही रहता है, फीमेल का साथ भी पेयर कराना थोड़ा डिफ़िकल्ट है। And male female confirm pair अगर मिलता है तो उसका भी प्राइस हाई रहता है। तो बेटा फिश भी ठीक है, छोटा जार के लिए या छोटा सिक्स इंच का क्यूब में आप रख सकते हो या कहीं पर भी आप छोटा जगह में रख सकते हो इसको। बट प्रॉब्लम है ये दूसरा फ़िश के साथ नहीं रहेगा, बट किसी किसी का रह भी जाता है। मैं देखा हूँ कम्युनिटी में भी बेटा फ़िश रखा है। सो, इस टाइप का वीडियो अगर आपको चाहिए तो कमेंट कीजिए एंड और भी इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाला है। चलो, have a nice day, peace.